दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि T20 World Cup के पहले ही मैच में पाकिस्तान ने हमें किस तरह शिकस्त दी और इस हार का घाओ बहुत गहरा है हम भारतियों के दिलों में और अभी टूर्नामेंट बाकी है देखना ये होगा कि T20 World Cup में इंडिया का performance कैसा होता है पर दोस्तों कई बार ऐसे मैचेस में लगता है कि काश हमारे दिलों में बसे कुछ ऐसे players हैं वो आज होते इस मैच में तो मैच शायद इंडिया की जोली में होता है वही खिलाडी जिनने हम याद करते हैं उन में से एक है युवराज सिंग कई बार ऐसे मैचेस में युवराज सिंग की बड़ी आद आती है कि काश ये होते तो आज शायद यहाँ पर situation कुछ और होती खैर विश्व क्रिकेट में ऐसे बहुत कम खिलाडी हुए हैं जिनने नफरत करने वाले लोगों की संख्या बिलकुल ना के बराबर होती है और इन ना के बराबर लोगों के पास उन खिलाडीयों से नफरत करने का कोई ठोस कारण मिलने की गुंजाइश भी बहुत कम मिलती भारती क्रिकेट इतिहास में महेंदर सिंग धोनी, सचिन तेंदुलकर, रोहिच शर्मा, कपिल देव जैसे कई नाम इस सूची में शामिल हैं और ये सूची युवरास सिंग को शामिल किये बगेर खत्म नहीं हो सकती जिनोंने अपने 19 साल के बहतरीन करियर में दो बार हमारे देश को विश्वी चैंपियन बनाने में एहम भूमिकानी भाई थी भारत को छोटे बड़े मैच जिताने से लेकर वर्ल्ड कप विजेता बनाने में युवरास सिंग ने बहुत सी यादगार पारियां खेली हैं उन सबी कमाल की पारियों में से हम आपके लिए कुछ ऐसी इनिंग्स चुन कर लाएं हैं जो युवरास सिंग को क्रिकट के खेल का युवराज बनाती हैं एक ऐसा युवराज जिसे देखने वाली हर नजर इनकी मुरीद बन जाती है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अमन कुमार शिंदे और अनुराक सर किसी काम में व्यस्तिता के चलते कहीं बाहर हैं तो उन्होंने मुझे जिमा सौपा है आज का वीडियो अपनी आवाज में लेकर आने के लिए तो आईए शुरू करते हैं युवराज सिंग की वो यादगार धमाकेदार पारियां नमबर एक 84 रन आस्ट्रेलिया के खिलाफ साथ अक्टूबर साल 2000 का दिन ICC नौकाउट ट्रोफी को जीतने की रेस में बने रहने के लिए भारत और आस्ट्रेलिया के बीच क्वार्टर फाइनल मुकाबला खेला जा रहा था पहले बल्लेबाजी करने उत्री भारती टीम ने 15 वे ओवर में सचिन के आउट होने के बाद चार दिन पहले अपना वन डे डेब्यू करने वाले इस लड़के ने अपनी दूसरी ही गेंद पर शांदार चौका लगा कर एक बहतरीन आगास के जरिये उस समय की सबसे खोंखार टीम आस्ट्रेलिया के खिलाडियों को मैदान की हर दिशा में दोडाना शुरू कर दिया नभे के स्कोर पर तीन विकेट गमा चुकी भारती टीम देखते ही देखते एक भोली भाली शकल वाले लड़के के दम पर मैच में वापसी कर रही थी और युवरास सिंग नाम का ये लड़का मैगरा, गिलेसपी और ब्रैटली जैसे गेंदबाजों वाली टीम की बखियां उधरने में लगा हुआ था पहले विनोत कामली और फिर रॉबिन सिंग के साथ भारती पारी को आगे बढ़ा रहे युवरास सिंग ने 33 वे ओवर में एक जीवन दान मिलने के बाद 35 वे ओवर में मेगरा की गेंद पर जन्नाटेदार चौके के साथ अपना अर्दशतक पूरा किया लेकिन बात यहां खत्म होने वाली नहीं थी युवरास सिंग ने आगे भी अपने शांदार शौट्स जारी रखे और भारती पारी के 19 वे ओवर में मैदान पर उत्रे युवरास सिंग 46 वे ओवर तक डटे रहे और फिर अगले ओवर में ब्रेटली की गेंद पर 8 वे विक और खासकर आस्ट्रेलिया को हराने का हुनर भविश्ची की कई कहानिया उनकी इस पहली पारी से ही नजर आने लगी थी युवरास सिंग का लगभग दो दशक लंबा अंतरराश्टरी क्रिकेट करियर कई एहम मुकाबलों और पारियों के बगएर अधूरा है लेकिन इस सफर में 13 जुलाई 2002 की तारीख का अपना एक अलगी महत्व है जिसका जिकर किये बिना युवरास सिंग पर लिखा गया कोई आर्टिकल और कही गई कोई बातचीत खत नहीं हो सकती इस दिन इंगलिश बल्लेबाज नासिर हुसैन और मार्क्स ट्रसकौथिक की शतकीय पारियों की मदद से इंगलेड ने नेटवेस ट्रोफी के फाइनल मैच में भारत के सामने 325 रवनों का ऐसा लक्ष रख दिया था जो उस समय की क्रिकेट में नामुम्किन माना जाता था ऐसे में सहवाग और गांगुली की शतकीय सलामी साज़ेदारी ने भारत को रहत की सांस लेने का मौका दिया लेकिन फिर इंगलेंड की टीम ने शांदार वापसी की मोंगिया रहुल ड्रेविड और सचिन तेंदूलकर जैसे बल्लेबास सस्ते में आउट हो गए थे 22 वे में मैदान पर युवरास सिंग उत्रे और फिर सचिन के आउट होने के बाद 25 वे ओवर में महमत कैफ ने उनको जोईन किया यहां से शांदार शॉट्स का वो एतिहासिक सिलसिला शुरू हुआ जो अगले 121 रनों तक भारत की उमीदों को बांधे रखने वाला था युवर सिंग ने अपना अर्दशा तक पूरा किया 42 वे ओवर में युवरास सिंग 79 रनों की बहतरीन पारी खेल कर आउट हो गये लेकिन एक समय में मैच हार चुकी भारती टीम यहां से नतीजा बदल सकती थी और कुछ ऐसा ही हुआ महमत कैफ ने युवरास सिंग के सहयोग के बा युवरास सिंग वन्डे क्रिकेट की तरह T20 फॉर्मेट के भी सरताश थे और इसकी पहली जलक हमें इस नए फॉर्मेट के पहले ही ICC टूर्नामेंट में देखने को मिल गई थी इस टूर्नामेंट में भारती टीम के सभी अनुभवी खिलाडियों में से एक होने का फ़र्ज निभार है युवरास सिंग ने अपने करियर की दो सबसे बहतरीन पारिया खेली थी जिसमें से एक उन्होंने उस समय की सबसे बड़ी टीम आस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली थ 20 गेंदों में अर्धशे तक पूरा करने वाले युवरास सिंग ने इस मैच में कुल 30 गेंदों का सामरा किया और 70 रन बनाए जिसमें 5 चोके और 5 गगन भेदी चखके शामिल थे इसमें से एक चखका ब्रैटली की गेंद पर 119 मीटर का मारा हुआ चखका था जो उस टूर्नामेंट का सबसे लंबा चखका था 18 ओवर में आउट होने से पहले हमेशा की तरह युवरास सिंग ने यहां भी अपना काम पूरा कर दिया था और भारत आस्ट्रेलिया के सामने एक बड़ा लक्ष रखने में काम्याब रही थी भारती टीम यह मैच जीत गई और पहले टी-20 वर्ल्ड कप की दूसरी फाइनलिस्ट बन गई साथ ही आस्ट्रेलिया आठ सालों में पहली बार किसी वर्ल्ड कप टूर्नामेंट के नॉक आउट स्टेज में हार कर बाहर हो गई थी भारत को इस टूर्नामेंट में चंपियन बनाने में युवराज सिंग की क्या भूमिका रही थी इसका बखान शब्दों में करना बहुत मुश्किल है जिसकी सबसे बड़ी वज़ा है कि इस टूर्नामेंट के दोरान ये खिलाडी करोडों आशाओं का बोज लिए अंदर ही अंदर एक और जंग लड़ रहा था और ये जंग हर बीटते मैच के साथ मुश्किल होती जा रही थी युवरास सिंग ने इस मैच में कोहली के साथ 123 रनों की साज़ेदारी निभाई थी और अपना शतक पूरा किया लगातार बिखरती जा रही भारती टीम के लिए अकेले युवरास सिंग बहुत समय तक एक मातर उमीद बनकर बल्ले बाजी करते रहे लेकिन आउट होने से पहले खुला निमंतरन होने के बावजूद भी मैदान नहीं छोड़ा रवी रामपाल के कहर के बीच युवरास सिंग ने खुद से लड़ते हुए 113 रनों की पारी खेली और भारत को एक अच्छे खासे स्कोर तक पहुचा दिया आगे भारती गिनबाजों के शांदार प्रदर्शन की बदौलत भारत ये मैच जीत कर शान से कौटर फाइनल में पहुचा और फिर च्यम्पियन भी बना लेकिन उसके बाद सामने आई ये खबर कि वेस्ट इंडीस के खिलते हुए युवराज सिंग सिर्फ डिहाइडरेशन से ही नहीं बलकि कैंसर से भी जूज रहे थे जिंदगी की इस जंग में चैनने की गर्मी के बीच शतक लगाने वाली बात इस पारी को युवराज सिंग की इस टूर्नामेंट में खेली गई बाकी सबी पारियों से सबसे बड़ा बनाती है युवराज सिंग के करियर या यू कहें जिंदगी को करीब से देखने पर पता चलता है कि उनके सामने जुतने अधिक मुश्किल सवाल पेश किये गए युवराज सिंग ने उन सवालों का उतना ही तेजी से और अच्छाई से जवाब भी दिया फिर वो चाहे मुश्किल टीम हो, मैदान हो, सिच्वेशन हो या फिर कैंसर ही क्यों ना हो एक ऐसा ही मुश्किल सवाल कैंसर से बशने के बाद उस समय भारती टीम में वापसी को लेकर भी युवराज सिंग के सामने आया जब श्रीलंका के खिलाफ T20 विश्व कप फाइनल में भारत की हार का ठीकरा इस महान बल्लेबास पर फोड़ दिया गया भारत को दो बार विश्व चैंपियन बनाने वाले इस खिलाडी को एक बुरे दिन के चलते जब अपनी ही टीम में वापसी पर प्रशने चिन्न लगाए बैठी थी तब युवराज सिंग ने अपने करियर का सबसे शांदार प्रदाशन किया जनवरी 2017 में महेंदर सिंग धोनी के बाद विराट कोली पहली बार भारती टीम की कमान समाल रहे थे वंडे सीरीज का दूसरा मैच कटक के मैदान पर खेला गया जिसमें भारती टीम पहले बल्लेबाजी करने उतरी लेकिन शुरुवात अच्छी नहीं रही विराट कोली शिकरदवन और केल रहुल जल्द ही पवेलियन लौट गए और अब मैदान पर महेंदर सिंग धोनी और युवरास सिंग मौजूद थे पहले भी कई बार भारत को मुश्किलों से निकालने वाली इस जोडी पर भारत को एक अच्छी स्थिती में पहुँचाने का जिद्मा था दोन बल्लेबाज और खासकर युवरास सिंग शुरु से ही अपनी लहे में नजर आ रहे थे युवी ने अपने शांदार शॉट्स खेलना जारी रखा इंगलिश टीम का हर गेंबास उस दिन युवरास सिंग के करारे शॉट्स देखकर हैरान था भारती पारी के चौथे ओवर में मैदान पर उत्रे युवरास सिंग ने 20 वे ओवर में अपना अर्धश तक पूरा किया और फिर 33 वे ओवर में साल 2011 के बाद पहली बार 100 का अकड़ा पार किया युवरास सिंग का करिश्माई खेल आगे भी इस मैच में जारी रहा और उन्होंने 42 वे ओवर में अपने वंडे करियर में पहली बार एक पारी के दोरान तीसरी बार बल्ला हवा में लहराया अगले ओवर में युवरास सिंग की ये शांदार पारी खत्म हुई जिसमें उन्होंने 127 गेंदों में 21 चोकों और 3 छकों की मदद से 150 रन बनाये थे सबको लगने लगा था कि शायद उन्हें अपना पुराना युवराज वापिस मिल गया है कि अगर ये जो T20 वर्ल कप का पहला मैच भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ अगर उस मैच में युवरास सिंग होते तो क्या भारत की ये जो हार हुई है पाकिस्तान से उसकी कहानी क्या थोड़ी सी अलग होती आपको क्या लगता है नीचे कॉमेंट करके बताइए और वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार को अधभुत का थाओं और जानकारियों से भरपूर अनूठा मंच तो अभी सब्सक्राइब करें नारतवानी यूट्यूब चैनल को